बीजेपी ने राजस्थान में भी मुख्यमंत्री के नाम पर सभी को चौंका दिया है। वहीं राजस्थान में भी छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश की तरह दो डिप्टी सीएम का चयन किया गया है। डिप्टी सीएम दो नामों में से एक नाम प्रेमचंद्र बैरवा है और दूसरा नाम diya kumari है। आपको बता दें कि diya kumari का नाम मुख्यमंत्री की रेस में लिया जा रहा था। हालांकि उन्हें सीएम नहीं बल्कि डिप्टी सीएम यानी कि उप मुख्यमंत्री बनाया गया है। अब सवाल यह है कि सीएम की रेस में शामिल diya kumari के हाथ से क्यों मुख्यमंत्री की कुर्सी फिसल गई। इक्यावन साल की diya kumari राज परिवार के सवाई भवानी सिंह की बेटी हैं। diya kumari ने अपनी दादी राजमाता गायत्री देवी के पद चिन्हों पर चलते हुए राजनीति में एंट्री ली। diya kumari को राजनीति में एंट्री करवाने वाली वसुंधरा राजे ही हैं। diya kumari राजघराने से दूसरी सदस्य हैं जो लोकसभा सांसद निर्वाचित हुई। diya kumari को साल 2023 में विद्याधर नगर सीट से टिकट दिया गया, जहां उन्होंने बम्पर जीत हासिल की। diya kumari को एक लाख अट्ठावन हजार पाँच सौ सोलह वोट मिले और वो इकहत्तर हजार तीन सौ अड़सठ वोटों से जीत गई, जबकि उनके प्रतिद्वंदी कांग्रेस प्रत्याशी सीताराम अग्रवाल को सतासी हजार एक सौ अड़तालीस वोट मिले। चुनाव से पहले जिस तरह पार्टी diya kumari को तवज्जो दे रही थी, उससे साफ था कि चुनाव के बाद उन्हें कोई महत्वपूर्ण जिम्मेदारी सौंपे जाने वाली है, लेकिन उनकी प्रशासनिक पदों पर अनुभवहीनता और राज परिवार से ताल्लुक रखना उनके खिलाफ गया। बीजेपी बड़ी तेजी से अपना चेहरा बदल रही है। मोदी और शाह की बीजेपी पार्टी को आम आदमी और मेहनती कार्यकर्ताओं के निकट दिखलाना चाहती है। ऐसे में diya kumari इस सांचे में अनफिट हैं, लेकिन उन्हें उप मुख्यमंत्री का पद देकर राजपूत वोटों को भी साधने की कोशिश की गई है, क्योंकि राजस्थान में राजपूतों के बगैर राजनीति संभव नहीं है।